नमस्कार, DNP India में आपका स्वागत। मैं हूं आपके साथ राहुल चौधरी। एक तरफ बिहार में सियासी उठापटक जारी है, कहीं खुशी तो कहीं गम। नीतीश कुमार के पाला बदलने के बाद सूबे में एनडीए की सरकार बन गई है, तो वहीं लालू परिवार नीतीश कुमार को जमकर लताड़ रहा है। महागठबंधन टूटने के बाद यादव परिवार को ईडी भी घेरती हुई नजर आ रही है। बात अगर UP की की जाए तो यहां भी इंडी गठबंधन के लिए सब कुछ ठीक नहीं है। सपा के मुखिया अखिलेश यादव ने Congress को उत्तर प्रदेश में 11 सीटें देने की घोषणा की। हालांकि Congress अखिलेश की इस घोषणा से संतुष्ट नहीं है और उसका कहना है कि अभी बातचीत फाइनल नहीं हुई है। Congress के राष्ट्रीय महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि UP में सीट बंटवारे को लेकर अशोक गहलोत सपा मुखिया अखिलेश यादव से बातचीत कर रहे हैं। जब सब कुछ फाइनल हो जाएगा तो हम जनता को इसके बारे में बता देंगे। खबरें हैं कि Congress UP में कम से कम 20 प्रतिशत यानी 16 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है, इसीलिए पार्टी अभी अखिलेश को मनाने में जुटी है। UP में लोकसभा की कुल 80 सीटें हैं और इंडिया गठबंधन के भीतर दो पार्टियों की तस्वीर साफ हो चुकी है। सपा ने इससे पहले जयंत चौधरी की पार्टी राष्ट्रीय लोकदल को सात सीटें देने की घोषणा की थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अखिलेश यादव ने जिताऊ उम्मीदवार को देखकर ही Congress को 11 सीटें देने का फैसला किया है। समझौते के तहत सपा ने Congress को रायबरेली, अमेठी, वाराणसी, लखनऊ, खीरी, कुशीनगर, कानपुर, बाराबंकी, फतेहपुर सीकरी, सहारनपुर और सीतापुर सीट देने की बात कही है। 2019 में Congress इनमें से सिर्फ रायबरेली सीट पर ही जीत हासिल कर पाई थी। पार्टी अमेठी, कानपुर और फतेहपुर सीकरी सीट पर दूसरे नंबर पर रही थी। 2014 में Congress ने रायबरेली और अमेठी सीट पर जीत दर्ज की थी और पार्टी कुशीनगर, सहारनपुर, गाजियाबाद, कानपुर जैसी सीटों पर दूसरे नंबर पर रही थी। हालांकि Congress की कोशिश 2009 के रिजल्ट के आधार पर सीट बंटवारे की थी। 2009 में पार्टी को कुल 21 सीटों पर जीत मिली थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Congress ने अखिलेश यादव को 20 सीटों की एक सूची दी थी। पार्टी को उम्मीद थी कि अखिलेश कम से कम 16 सीटों पर हरी झंडी दिखा देंगे, लेकिन अखिलेश ने सिर्फ 11 सीटें देने का ऐलान किया। Congress समझौते के तहत कुछ मुस्लिम बहुल सीटें जैसे कि अमरोहा, अलीगढ़ भी अपने पास चाहती है, लेकिन सहारनपुर को छोड़कर बाकी सीट अखिलेश देने को तैयार नहीं है। नाराजगी की यह भी एक वजह है। एक इंटरव्यू के दौरान अखिलेश यादव ने कहा था कि Congress जिताऊ उम्मीदवार को लेकर आगे आए, हम सीट देने को तैयार हैं। अखिलेश ने कहा था कि सीट बंटवारे का सिर्फ एक ही फॉर्मूला है, जिताऊ उम्मीदवार। खबरें हैं कि अखिलेश यादव ने Congress को UP से राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को लड़ाने का प्रस्ताव दिया था। अखिलेश का कहना था कि अगर खड़गे UP में चुनाव लड़ेंगे तो मायावती के दलित वोट बैंक में सेंध लग सकती है। सपा ने खड़गे के चुनाव लड़ने के लिए इटावा और बाराबंकी सीट का नाम भी सुझाया था। हालांकि Congress इस पर राजी नहीं हुई।
अमेठी से राहुल गांधी चुनाव लड़ेंगे या नहीं, यह भी अभी साफ नहीं है। ऐसे में Congress को अगर ज्यादा सीट लड़ने के लिए दी जाती हैं तो वहां पहले ही मुकाबले में बीजेपी लीड ले सकती है। आपको बता दें कि UP में Congress की स्थिति काफी खराब है। 2022 के विधानसभा चुनाव में Congress को सिर्फ दो सीटें मिली और पार्टी का वोट प्रतिशत दो दशमलव पिचासी प्रतिशत पर ही सिमट गया। 2019 के चुनाव में Congress को UP में छह दशमलव छत्तीस प्रतिशत वोट मिला था। 2017 के विधानसभा चुनाव में पार्टी को छह दशमलव पच्चीस फीसदी वोट मिले थे, जबकि 2014 में Congress को सात दशमलव तिरपन प्रतिशत वोट मिले थे। यानी पिछले चार चुनाव का रिकॉर्ड देखा जाए तो Congress का वोट प्रतिशत आठ प्रतिशत से भी कम है। इसके बावजूद Congress के प्रदेश अध्यक्ष अजय राय ने मीडिया से बात करते हुए अखिलेश यादव के 11 सीटें दिए जाने के फैसले पर असहमति जताई। उन्होंने कहा कि बातचीत चल रही है, इसका परिणाम बहुत जल्द आने वाला है। यानी अभी तक सपा और Congress के बीच सीट बंटवारे को लेकर कोई सहमति नहीं बनी है। अगर ऐसा ही रहा तो UP में भी इंडिया गठबंधन के बीच दरार दिखाई दे सकती है। आगे क्या होगा उसका रहेगा इंतजार। अभी के लिए इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए DNP INDIA. नमस्कार।